दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा में चुनावी नगाड़ा बज गया है, चुनावी अखाड़ा सजना शुरू हो चुका है। अखाड़े के अंदर जो पहलवान हैं, यानी कि कैंडिडेट होने वाले हैं, राजनेता जो हैं, उन्होंने अपने लंगर लंगोट घुमाने शुरू कर दिए हैं। दावेदारी की जा रही है, ऐलान किए जा रहे हैं, चुनौती दी जा रही है कि सामने जो पहलवान आना चाहे वो आ जाए। पहलवान यानी कि राजनेता। अब बड़ी बात यह है कि आप कहेंगे कि भैया ऐसी दावेदारी कैसे, क्योंकि राजनेताओं को तो इंतज़ार करना होता है टिकट का, लेकिन जो अपनी राजनीतिक पार्टियों के, अपने पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो मुखिया मुख्तियार खुद हैं, तो फिर तो वो फैसला कर सकते हैं। मैं आपसे बात कर रहा हूं हरियाणा की एक प्रमुख विपक्षी पार्टी, हालांकि वो इस समय सत्ता के सामने प्रमुख विपक्षी दल तो नहीं है, लेकिन उनकी जो खनक है से है वो कम भी नहीं होती। मैं बात आपसे कर रहा हूं इंडियन नेशनल लोकदल की, जो कभी हरियाणा के अंदर सत्ता या विपक्ष की धुरी हुआ करती थी, यानी कि या तो सरकार और या फिर सरकार के सामने का प्रमुख विपक्षी दल रहने वाला इंडियन नेशनल लोकदल, जो पिछले समय में यानी कि 2018 के बाद में अपनी जो अंतर कलह द्वंद्व थे, आंतरिक कलह थी परिवार की और पार्टी की, जिसमें कि पार्टी दो हिस्सों में बट गई और कहीं इंडियन नेशनल लोकदल कमज़ोर होता दिखा। अब बहुजन समाज पार्टी के साथ समझौता करके इंडियन नेशनल लोकदल के कार्यकर्ता आजकल दमादम हैं। इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी के जो मुखिया हैं अभय सिंह चौटाला, वो भी रोज़ नई रणनीति बना रहे हैं। और जो मैं आपसे कह रहा था कि पहलवान लंगर लंगोट घुमा रहे हैं, तो मैं आपसे वही जिक्र करने जा रहा हूं कि अभय सिंह चौटाला की लगभग तैयारी भी पूरी है। अभय सिंह चौटाला की पार्टी तो चुनाव लड़ेगी। इंडियन नेशनल लोकदल का बहुजन समाज पार्टी से गठबंधन हुआ है, उस गठबंधन के तहत दोनों राजनीतिक दल आजकल अपनी रणनीति बनाने में लगे हैं। कौन सी पार्टी कौन सी सीट पर लड़ेगी, संभवतः ये फैसला भी हो चुका है, क्योंकि जो उनका समझौता हुआ उनका आपस में, वो तिरपन सीटों पर इंडियन नेशनल लोकदल लड़ेगी और सैंतीस विधानसभा क्षेत्रों में हाथी चलेगा, यानी कि हाथी चश्मा पहन चुका है और चश्मे से हाथी देखेगा। मैं आपसे जो जिक्र कर रहा हूं इन दोनों राजनीतिक दलों की, इनको टिकटों को लेकर के, और जो मैं आपको बता रहा था कि इनके जो पहलवान हैं वो अखाड़े में लंगर लंगोट घुमाने को तैयार हैं, तो जो पार्टी के सबसे बड़े पहलवान हैं यानी कि पार्टी के मुखिया अभय सिंह चौटाला, उन्होंने हरियाणा की दो राजनीतिक ऐसी सीटों पर जिनका कि बड़ा वजूद रहा है, बड़ा महत्व है, वहाँ से अपनी तैयारी की है। एक तो उनकी वो सीट जहाँ से वो आजकल विधायक हैं, ऐलनाबाद, और दूसरी वो सीट जहाँ से उनके भतीजे विधायक हैं यानी कि उचाना।
यानी कि दुष्यंत चौटाला जिस सीट से विधायक हैं, उचाना वहां पर अभय सिंह चौटाला अपना लंगर लंगोट घुमाने की तैयारी में हैं। राजनीतिक चर्चाएं हैं और वो चर्चाएं अगर सच हैं तो फिर आप तय मानिए कि अभय सिंह चौटाला हरियाणा में दो विधानसभा सीटों से चुनाव लड़ेंगे। एक विधानसभा सीट तो होगी ऐलनाबाद, जहां से वो विधायक हैं, और दूसरी विधानसभा सीट होगी उचाना। उचाना चौधरी ओम प्रकाश चौटाला के परिवार का राजनीतिक गतिविधियों का केंद्र। मैंने आपसे कहा कि दोनों सीटें हरियाणा की राजनीति के अंदर अपना एक अलग मुकाम रखती हैं, एक महत्व है। तो आप ऐलनाबाद को तो यूं समझें कि सिरसा जिले की, सिरसा लोकसभा की सीट है ऐलनाबाद, और सिरसा जिले में चौधरी देवीलाल परिवार का वर्चस्व रहा है। ऐलनाबाद से विधायक बने थे 2019 के चुनाव में अभय सिंह चौटाला, इकलौते विधायक थे अपनी पार्टी के। उसके बाद में जब हरियाणा के अंदर और पूरे देश के अंदर किसान आंदोलन हुआ, किसानों ने तीन कृषि कानूनों को वापस लेने के लिए जो आंदोलन किया, उस आंदोलन के समर्थन में अभय सिंह चौटाला ने इस्तीफा दे दिया ऐलनाबाद विधानसभा सीट से। और इसलिए हरियाणा की राजनीति में और पूरे देश की राजनीति में पूरी तरह से चर्चा में आ गई वो सीट ऐलनाबाद। हालांकि बाद में वो किसानों के जो विरोधी बिल जो माने गए थे, किसान विरोधी कानून जिनको किसान कहते थे, जिनको इंडियन नेशनल लोकदल कहता था, वो कानून वापस हुए और अभय सिंह चौटाला ऐलनाबाद से विधानसभा का उपचुनाव लड़कर फिर से जीत गए। और इसीलिए वो चर्चा में आ गई विधानसभा सीट, क्योंकि किसानों के मुद्दे पर उपचुनाव जो हुआ और उपचुनाव फिर वो अभय सिंह चौटाला दोबारा जीत गए, जिन्होंने किसान हित की पैरवी करते हुए अपने राजनीतिक पद का बलिदान किया था। दूसरी सीट उचाना दोस्तों, उचाना पर ओम प्रकाश चौटाला परिवार और वीरेंद्र सिंह डूमर खां का परिवार यानी कि बांगर चौधरी का परिवार कई बार आमने सामने होता रहा है। लेकिन लगता है कि अब की बार चौधरी ओम प्रकाश चौटाला का परिवार भी आमने सामने होगा खुद में ही, क्योंकि यहां पर ऐलान किया है अभय सिंह चौटाला ने पिछले दिनों कि उचाना विधानसभा सीट पर कोई बड़ा चेहरा चुनाव लड़ेगा। और मैं आपको बताऊं तो मेरे राजनीतिक सूत्र कहते हैं कि वो बड़ा चेहरा खुद अभय सिंह चौटाला हैं। खुद अभय सिंह चौटाला चुनाव मैदान में होंगे। अभय सिंह चौटाला ने यह भी कहा था कि उप मुख्यमंत्री तो बन गया, यहाँ से मुख्यमंत्री का कैंडिडेट चुनाव मैदान में होगा। तो मुख्यमंत्री के कैंडिडेट हैं अभय सिंह चौटाला अपनी पार्टी अपने गठबंधन के। और जो मैं आपको बता रहा हूं कि उचाना का महत्व है, चौधरी ओम प्रकाश चौटाला और चौधरी वीरेंद्र सिंह डूमर खां ये आमने सामने चुनाव लड़े। उसके बाद में चौधरी वीरेंद्र सिंह की धर्मपत्नी और चौटाला साहब का पोता दुष्यंत चौटाला आमने सामने चुनाव लड़े। और अब ये चुनाव होगा जिसके अंदर की चौधरी वीरेंद्र सिंह डूमर खां का परिवार संभवतः वहां पर चुनाव मैदान में अब की बार भी होगा। जो उनके पूर्व नौकरशाह बेटे और जो नौकरशाह से राजनीतिज्ञ बने थे, पूर्व सांसद पुत्र बृजेंद्र सिंह कैंडिडेट हो सकते हैं। जननायक जनता पार्टी के कर्ता धर्ता दुष्यंत चौटाला खुद हैं, कह चुके हैं चुनाव लड़ूंगा वहीं से। और अभय सिंह चौटाला भी अपनी पार्टी के कर्ता धर्ता खुद हैं। अभय सिंह चौटाला का भी ऐलान है उचाना से भी चुनाव लड़ने का, यानी कि ऐलनाबाद और उचाना। और आप मान करके चलें कि दोनों विधानसभाओं का जो रण होगा बहुत भीषण होगा। दोनों विधानसभा सीटों पर जो संघर्ष होगा वो देखने लायक होगा, रोचक मुकाबला होगा। और एक सीट पर तो संभवतः चचा भतीजा आमने सामने होंगे और दूसरी ऐलनाबाद की सीट जिसको फिर से बचाने के लिए Abhay Chautala मैदान में होंगे। वैसे आपको क्या लगता है कि क्या बहुजन समाज पार्टी के साथ गठबंधन के बाद इंडियन नेशनल लोकदल के ग्राफ में इजाफा हुआ है? आपको क्या लगता है कि क्या इनेलो बसपा गठबंधन हरियाणा के अंदर तीसरी राजनीतिक ताकत बन चुका है या बन सकता है? और आपको क्या लगता है कि अगर इन दोनों सीटों पर चुनाव लड़ेंगे अभय सिंह चौटाला, ऐलनाबाद और उचाना पर, तो फिर चुनाव परिणाम क्या होगा? कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।